चलिए आज सेकंड क्लास लेके आए हैं फिजिकल और कैमिकल चेंज क्लास सेवन्थ का फ़स्ट वीडियो से आपने देख लिया होगा मज़ा आ गया होगा दीर दीर आपका कंसेप्ट भी किलियर होगा और मेरस रिवीजन अच्छे से कर रहे होंगे आपने चापर तो अपने खुरी से बढ़ना काम है कि मैरा काम आपको अच्छे सवरार करिया और जो आपका थोड़ा भी टाउट से संनस्ट रिवीजन को क्या कर दे कुलियर तो चले स्थो करते हैं किलियर करने के लिए है स्टार्ट करते हैं हमने पहला evidence बता दिया था कि अगर कोई chemical change chemical reaction बोले अगर होता है तो उसमें gas का evolution होगा और उसको up arrow से बताते हैं कौन से arrow से? up arrow से यह तो आपको समझ में आ गया था अभी देखते हैं वहाँ पर यह भी मैंने बताया था कि combination reaction क्या होता है a reaction in which two or more substance combine and form a single product two or more compound substance combine and form the single product यह भी आप लोग ने देख लिया था यानि आपने यह देख लिया था कि combination reaction क्या था a reaction in which two or more more substance react and form single product कितना product बनाता है वे single product बनाता है जैसे आपने देखा n2 plus h2 n h3 single product बना कि नहीं c plus o2 co2 single product बना कि नहीं s plus o2 s o2 single product बना कि नहीं बना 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 यह सब आप लोगों ने प्रिवेस वीडियोज में देख लिया था देखा था कि नहीं है याद है देखें तो combination reaction तो confirm हो गया था अब उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा था decomposition reaction यानि ऐसा reaction ठीक है उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा था decomposition चलो बता देते decomposition reaction जिसमें क्या होता था एक substance splits up होके एक से ज़्यादा product create करता था ठीक है चलिए और दूसरा हम लोगों ने क्या देखा था displacement reaction जिसमें जो reactive element होता था more reactive element वो less reactive element को क्या करता था displace कर देता था ठीक है चलो अब देखते हैं पहला evidence हो गया दूसरा formation of precipitate क्या चीज़ formation of precipitate यानि जब कभी कोई chemical reaction होता है उस reaction में कुछ ऐसा solid का formation होता है जो उस solution में नीचे जाके settle हो जाता है यानि precipitate our solid substance form during the chemical reaction and get separated and settle down at the bottom यानि precipitate क्या है ऐसा substance है actually ऐसा बोले तो solid substance है जो solution में settle हो जाता है वैसे reaction को क्या बोलते है precipitate यह हमेशा नहीं होता जैसे हमने लिया potassium iodide के आई potassium iodide उसको lead nitrate के साथ जब हमने डाला तो potassium nitrate बन गया और yellow color का potassium iodide आपको नजर आ गया तीक है अब देख लो agno3 यह silver nitrate है silver nitrate को जब आप salt solution में डालते हो equus solution है यह equus मतलब जिसमें water mix हो जब आप डालते हो तो बनता है agcl2 और sodium nitrate nano3 अब एक बात याद रखना जब भी precipitate बनता है less reactive यानि यहाँ पर एक छोटा सा ट्रीक याद रखना precipitate जो बनाता है वो क्या बनता है salt with less reactive element जिसमें less reactive element होते है न वही precipitate बनाता है जैसे ध्यान दो यहाँ पे potassium iodide में potassium बहुत ज़्यादा reactive है ठीक है और Pb NO3 में Pb यानि यहाँ पर बात करें reactant में तो यह हो गया K और यह हो गया P अब देखलो यहाँ पर यह पर यह Pb यानि लीड लीड से ज़्यादा reactive है की आई तो की आई ने क्या क्या Pb को displace कर दिया यानि potassium ने potassium iodide का potassium है वो lead nitrate के lead को displace कर दिया अब इसका मतलब potassium ज़्यादा reactive है और lead कम reactive है अब कम reactive वाला कौन सा है Pb तो जो कम reactive वाला होगा प्रिस्प्रेट होगा की नहीं और यहाँ पर एक चीज़ और क्या हो गया इसका जो element है reactive element यह इसके पास चला है और यह वाला कहां चला गया यहाँ पर यह जो इसके उपर positive charge वाला element है वो एक compound से निकलके दूसरे compound में चला गया तो भाई double displacement का reaction definition भी आ गया a reaction in which there is exchange of radicals exchange of radicals तो भाई radicals क्या हो गया वो भी बता देते है radicals are atom और यहाँ पर लिख दो charged यहाँ तो charged क्या होगा atom और group of atom atom या group of atom को हम लोग क्या बोकते हैं radicals जैसे हमने देखा NO3 पर माइनस 1 CO2 पर माइनस टू है ना sorry CO3 पर माइनस टू यह सब क्या हो गया यह सब radicals हो गया अपने acid basin salt chapter अगर पढ़ा होगा तो पता चला होगा अगर अभी तक आपने वीडियो उस नहीं देखा तो तरद जाके वीडियो देखिए acid basin salt के सभी वीडियो तीन बार चार बार पांच बार जब तक आपको याद न हो जाए memorize न हो जाए understanding डेवलप न हो जाए उस समय तक देखते रिए क्योंकि ये वीडियो इस division के तौर पर बनता है ये एक एक पॉइंट को धीरे-दीरे करने के लिए नहीं बनता है एक्षेंज ओफ रेडिकल्स रेडिकल्स बोले तो ग्रूप ओफ चार्ज आटम्स दीर सारा एक्टम मिलके अगर चार्ज हो तब भी और सिंगल पर चार्ज हो तब भी वह आपस में क्या करते हैं एक्षेंज कर लेता है अब यहाँ पर देखो और एजी एनो त्री में एजी लेस रेक्टिव है और एने मोड रेक्टिव है अब क्या होगा एने चला जाएगा एजी के जगा पर एजी चलाएगा एने के जगा पर तो जहां भी एजी जाएगा वह क्या बना लेगा वह बना लेगा प्रिसीपिटेट तो प्रिसीपिटे है यानि जब यह reaction होगा तो यह solid के form में नीचे जाके settle हो जाएगा समझ में आ गया आ गया कि नहीं आ गया समझ में confirm है टेक है चलो अब next देखते हैं फटाफ लिसको कॉपी में लिए चलिए अब next properties देखते हैं properties number three और यह three क्या करा है कि there is changing energy कभी कोई chemical reaction होता है तो यह तो वह chemical reaction में हीत हमको देना पड़ेगा याशनि इन the form of energy energy किसी भी form में डिया जा सकता है जनरली heat के form में दिया आता है या तो energy हम देंगे या तो हम heat supply करेंगे या तो वह हमें heat करेगा कौन का या तो हम उसको देंगे या तब वो हमको देगा तो अगर reaction में वो heat हमें देता है अगर हमें heat देता है वो अगर heat produce करता है तो उसको बोलते है या तो वो heat दे दे तो उसको हम लोग बोलते हैं इंडो थर्मिक इंडो मतलब लेने वाला एक्जो मतलब देने वाला तिक है अब कुछ reactions आपके सामने हैं अगर आप लकडी को जलाते हैं carbon plus oxygen तो carbon dioxide gas निकलता है और heat भी produce होता है कि नहीं fire cracker देखेंगे combustion reaction इस reaction को हम लोग बोलते हैं कौन सा combustion reaction combustion reaction अब यह reaction क्या है ऐसा reaction जिसमें fuel burn करने के बाद heat के साथ साथ क्या produce होता है इसके साथ साथ produce होता है light और heat और light energy के form में अगर heat के साथ light भी आता है तब उसको क्या बोलेंगे combustion reaction क्या चीज़? combustion reaction जैसे याद होगा आप LPG जलाते है न देखो CH4 methane को जब आप burn करते हो तो फिर क्या निकलते है? carbon dioxide gas plus heat plus light तो ये भी reaction कौनसा reaction हो जाएगा ये? combustion reaction magnesium का river आप नोगर देखा पटाका जलाए होंगे आप लोग उजो राता जिसमें आप माचस जलाते हो तो magnesium के river को आप जलाते हो तो magnesium का आस निकलता है white और साथ में heat भी produce होता है तो ये कौनसा reaction हो गया? अगर heat produce करेगा तो ये होगा exothermic और heat जब हम लोग देंगे तो क्या होगा? Indothermic जैसे ये भी बताया हमने nitrogen अगर hydrogen के साथ रियक करेगा तो ammonia बनाएगा क्या बना दिया ये? Ammonia इसको क्या बोलते हैं हम लोग? Ammonia अथ तब जाएक क्या होगा? heat produce होगा एक और simple example मैं बता दो आपने चूना देखा होगा market से खहित के लाते हैं वो CAO है सुखा हुआ चूना उसको जो ही आप पानी में डालते हैं वो देखेंगा बड़ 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 उसमें से अब पूरा जो बाल्टी होता है वो गरम हो जाते है ये बाल्टी गरम क्यों हुँँ हुआ? क्योंकि इसका मतल example देख लो अब देखो जब heat देता है तो plus heat लेते हैं लिखते हैं और जब उसमें heat हम देते हैं वो absorb करता है तो minus heat या तो यहाँ पर minus heat लिख दो चाहे इसके उपर भी आप heat लिख सकते हैं जैसे मर्जी वैसे लिख सकते हैं दोनों same ही है ठीक है तो इसका कुछ example है जिसे carbon क जब oxygen के साथ रिएक करते हैं तो क्या बनता है अब यह और reaction होता है तो आपको पता है जब lightning जिससे में होता है करका जिससे में करकता है तो atmosphere में जो nitrogen है ठेक है वो nitrogen oxygen oxygen के साथ रिएक करके NO बनाता है, NO2 बनाता है, N2O5 बनाता है, और वो N2O5 जब पाने के साथ मिक्स होता है, तो नाइटरिक एसीर बनता है, वो नाइटरिक एसीर जब स्वाइल में पहुंचता है, तो अमोनिया में कनवर्ट कर दी जाता है, जो भी हम बैक्टेरिया के द्वारा याद होगा, नही थर्मिक रियक्शन हो गया, एक्षो थर्मिक रियक्शन हो गया, next property आपके साम लेके आते हैं, फटा फट इसको copy में लिख लो, ठीक है, अब next देख लेते हैं भई, अब next में हम लोगों देखा था, change in color, color में क्या हो जाता है, change हो जाता है, जब आप lab में जाओगे, तो lab में potassium per magnet होता है, उसका color होता है, pink, तेक है, और lab में लेखो, बिल्कुल white color का colorless होता है, hydrogen peroxide, lab में काम करने वाद केरफूल रहना, teacher की presence में करना है, तेक है, जब आप potassium per magnet का solution लेते हो, उस solution में क्या है, hydrogen peroxide, तो जो इसका pink color होता है, वो दीर दीर क्या होना, शुरू हो जाता है, गाइव होना, शुरू हो जाएगा, क्या होजगा, pink color उसका, गाइव हो जाएगा, टिक है, तो उसमें क्या बनता है, magnesium dioxide, potassium hydroxide, oxygen gas release होता है, और water vapor, evaporates होता है, अब एक छोटा सा और example आप लैब में जाके कर सकते हो, वहीं मैं बतारा है, जो आप देख सकते हो, यह copper sulfate, salt है, acid basin salt अभी भी chapter नहीं देखे, तो फटा फट देख लेजगा, copper sulfate क्या है, salt है, इसका color होता है blue, ठीक है, जो ही, इसको पानी में आप मिलाते हो, यानि इसका क्या बनाओगे आप, aqua solution बनाओगे, अब उसमें iron का nail डाल दो, 4-5 iron का nail डाल दो, एक दो भी डाल सकते हो, ठीक है, तो धीरी धीरे उसका color किसमें convert हो जाएगा, blue से, brown में convert हो जाएगा, अब यह जो आपने change in color देखा, यह हुआ है कि नहीं chemical change, है न, इसके अलाबा, और भी कुछ चाहते हो, आप कह सकते हो, इसके अलाबा, अगर आपको देखना है तो, change in smell, किसमें change होता है, smell में change आ सकता है, ठीक है, और भी कह सकते हो, तो आप कह सकते हो, production of sound firecrackers आपने जलाए होगा, तो firecrackers जलाने में sound of heat और light सब पर डिस होता है, तो actually में क्या हो गया हो, वो chemical change हो क्या है, मज़ा आ रहा है, फटा फटा इसको copy में, लिखे, अब आपको नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, और हम लोग देखेंगे, some common chemical changes that occur in our surrounding and how can we deal with them, like rusting, castellization, okay thanks for watching the videos, if you like the videos then like button, press the like button and subscribe the channel and share with your other friends, thank you for watching the videos you